Hello friends, I am Siddhesh Thakre and welcome to my channel. जैसा कि आप देख रहे हैं, आज का जो वीडियो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। आज का वीडियो शेल शेडिंग पे है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरा जो मेल turtle है ये पाँच साल का है और अभी इसका जो शेल है उसका शेडिंग शुरू हो गया है। शेल शेडिंग यानी इनकी इनका जो शेल रहता है इसकी ऊपर की लेयर जो रहती है वो शेड होना शुरू हो जाती है, निकलनी शुरू होती है और उसके जगह नई लेयर आती है। तो ये टोटली नेचुरली प्रोसेस है और इसका और शेल रॉट का कुछ भी संबंध नहीं है और ये बहुत ही अच्छी चीज़ है शेल शेडिंग। जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये इसके पूरा नई जो नया जो लेयर है तो वो आ रहा है और पुराना लेयर जो है वो उनका निकल गया है। ये जो है ये एक पुराना लेयर है और ये लेयर इसका यहाँ से निकल गया है। तो ये टोटली नेचुरल प्रोसेस है। ये जैसे कि आप देख सकते हो, इसमें ये जो ये आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो है ये पुरानी अब उसकी शेल की लेयर है, ये शेड हो जाएगी और इस तरह से वो निकल जाएगी। तो ये पूरा नेचुरल प्रोसेस है। ये ऊपर की जो लेयर है वो भी इसी तरह इसकी निकल जाएंगी और पूरे नई लेयर, नया शेल इसको मिल जाएगा। तो ये एक नेचुरल प्रोसेस है और इसका शेल रॉट से कुछ भी संबंध नहीं है। शेल रॉट में जो शेल रहता है turtle का वो सड़ जाता है और शेडिंग में उसका जो शेल रहता है उसके ऊपर की लेयर निकल जाती है, नई लेयर उसको मिलती है। तो ये नेचुरल प्रोसेस है और बहुत अच्छी चीज़ है। अभी ये चार साल का है और इसका ये पहला शेल शेडिंग है, तो इसके लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। So thank you.